om shanti. सुनते हैं आज 15 अप्रैल 2024 की साकार मुरली। मीठे बाबा ने कहा, मीठे बच्चे, यह संगम युग उत्तम से उत्तम बनने का युग है। इसमें ही तुम्हें पतित से पावन बन, पावन दुनिया बनानी है। क्या कह रहे हैं बाबा? अभी कैसा युग है? उत्तम से उत्तम बनने का युग। जितना भी हम चाहें अपने पार्ट को पूरे चौरासी जन्मों के लिए श्रेष्ठ से श्रेष्ठ बना सकते हैं, क्योंकि बनाने के लिए सम्मुख कौन है? स्वयं भगवान है ना। भगवान हमें खुद शिक्षाएं दे रहे हैं, श्रीमत दे रहे हैं कि बच्चे ऐसे श्रेष्ठ कर्म करो, है ना, तो ऐसा भाग्य जमा हो जाएगा। तो संगम के अलावा किसी भी युग में, है ना, भगवान का सानिध्य हमें प्राप्त नहीं होगा, ना हमें कोई सिखाने वाला होगा, है ना, ना सीखने का ऐसा कोई पावन समय चल रहा होगा, क्योंकि ये युग ही है परिवर्तनकारी युग, जब दुनिया भी बदल रही है और मैं भी बदल रहा हूँ, है ना। भगवान स्वयं पूरी सृष्टि का परिवर्तन करने के लिए धरा पे अवतरित हुए हैं और हमारे लिए निराकारी परमात्मा ने साकारी तन लिया है। आज की मुरली से प्रश्न है, अंतिम दर्दनाक सीन को देखने के लिए मजबूती किस आधार पर आएगी? बाबा क्या कह रहे हैं, है ना, जो अंतिम सीन है, है ना, कैसी है? बहुत दर्दनाक, और उसको देखने के लिए क्या चाहिए? बहुत ताकत चाहिए। अब वो ताकत किस आधार पे आएगी? क्या ऐसा पुरुषार्थ किया जाए कि अंतिम सीन को, है ना, इतनी दर्दनाक सीन को भी हम खुशी-खुशी देख सकें, साक्षी होके देख सकें, और सिर्फ देख ही ना सकें ना, दूसरी आत्माओं के लिए हम एक सहारा भी बन सकें अंतिम समय में। तो ऐसा हमें पुरुषार्थ करना है, है ना। भगवान हमें उसी समय के लिए तो तैयार कर रहे हैं, है ना। तो उसका आधार क्या है, उसका पुरुषार्थ क्या है? तो बाबा ने उत्तर दिया, शरीर का भान निकालते जाओ, है ना। हमेशा अंदर से क्या है कि मैं शरीर नहीं हूँ, आत्मा हूँ, एक चैतन्य शक्ति आत्मा हूँ। आत्मा का पाठ इतना पक्का हो, है ना, अंदर से फीलिंग हो कि ये कोई भी आत्मा कभी मरती नहीं है, ना मैं मरता हूँ ना संसार में कोई मरेगा। सिर्फ क्या करेंगे, है ना, एक शरीर छोड़ेंगे दूसरा ले लेंगे, है ना। अभी यहाँ से हम आत्माएं घर जा रहे हैं, खेल पूरा हुआ। ऐसा भान अंदर आ जाए, है ना, कभी कोई मरता ही नहीं है। बाबा करें अंतिम सीन बहुत कड़ी है। बाप बच्चों को मजबूत बनाने के लिए अशरीरी बनने का इशारा देते हैं, है ना। अशरीरी होंगे और दूसरों को भी, है ना, आत्मिक रूप में देखते होंगे, तो किसी के शरीर छूटने का हमें भय नहीं लगेगा, है ना। क्योंकि अंत समय में सबसे बड़ा विकार जो हम आत्माओं के ऊपर हावी होगा वो क्या होगा? भय, है ना। ये बहुत बड़ा रूप ले लेगा, क्योंकि हर चीज, है ना, अंत समय में भयावह हो जाएगी। हर सीन ऐसी होगी जो डर पैदा करेगी। पर अगर हम अशरीरी बने होंगे, है ना, तो भय भी हमारा कुछ नहीं कर सकेगा, क्योंकि मरे हुए को कौन मार सकता है जब हम पहले से ही अशरीरी होंगे, है ना। ना किसी के छूटने का गम होगा, है ना, ना किसी के टूटने का गम होगा, है ना, ना पांच तत्वों से विदाई लेने में कोई कष्ट होगा, है ना, ना किसी संबंध संपर्क वाली आत्मा के शरीर छोड़ने में कोई कष्ट होगा, है ना। तो बाबा क्या कह रहे हैं, जैसे बाप इस शरीर से अलग हो तुम्हें सिखलाते हैं, ऐसे तुम बच्चे भी अपने को अशरीरी, है ना, अपने को शरीर से अलग समझो, अशरीरी बनने का अभ्यास करो, बुद्धि में रहे अब घर जाना है, है ना। बार बार ये संकल्प पक्का करना है कि अब मुझे सृष्टि से विदाई लेके, है ना, अपने घर जाना है, है ना। अब मेरा समय आ चुका है, वापसी का खेल पूरा हुआ, बहुत खेला, है ना, इन पांच तत्वों के साथ, पांच तत्वों की दुनिया में, अन्य आत्माओं के साथ, है ना, प्रकृति के साथ हमने बहुत सुंदर खेल खेला पाँच हजार साल का। सबका बहुत बहुत शुक्रिया, है ना, सबको सहयोग देने के लिए, हर आत्मा को, प्रकृति को, सबको बहुत बहुत thanks, है ना। अब नाटक पूरा हो रहा है, मुझे जाना अब अपने घर, है ना। तो अंदर से अब ऐसी फीलिंग आनी चाहिए कि मुझे अब अपने घर जाना है, है ना। नाटक पूरा हुआ तो अंदर से फिर जब वापसी का समय आएगा और हम वापस जा रहे होंगे तो खुशी-खुशी जा सकेंगे, है ना। दर्द किनको होता है, है ना, जो पकड़ना चाहते हैं और छुड़ाया जाए, और जिन्होंने पहले से ही सब कुछ छोड़ रखा हो फिर उन्हें दर्द की फीलिंग कहाँ से आएगी, है ना। तो हमें पहले ही जीते जी मरने का इतना अभ्यास करना है कि अंत समय में जब वास्तव में हम, है ना, देह छोड़ें तो हमें पता भी ना चले, है ना, कि ये अभ्यास है या वास्तव में मैं देह छोड़ के वापस जा रही हूँ, है ना। दोनों एक जैसा हो जाए, नेचुरल हो जाए हमारा शरीर छोड़ने का तरीका। तो बाबा क्या कह रहे हैं, बुद्धि में रहे कि अब घर जाना है। ओम शांति। मीठे मीठे रूहानी बच्चे हैं तो जिस्म के साथ। बाबा क्या कह रहे हैं, मेरे जो रूहानी बच्चे बैठे हैं पर कहाँ बैठे हैं, जिस्म के साथ, है ना। बाबा और हम में अंतर क्या है, है ना। बाबा का अपना कोई शरीर नहीं है, है ना। बाबा ब्रह्मा बाबा के तन में प्रवेश करते भी उसी कॉन्शियसनेस में हूं कि मैं निराकार हूं। पर हम आत्माएं क्या हो जाती हैं, जब शरीर में आती हैं, है ना, तो हम शाकाहारी बन जाते हैं, देह के भान में चिपक जाते हैं। ये अंतर है। तो बाबा कह रहे बाप भी अभी जिस्म के साथ है, इस घोड़े व गाड़ी पर सवार हैं और बच्चों को क्या सिखलाते हैं, जीते जी मरना कैसे होता है। बाबा हमें क्या सिखला रहे हैं, जीते जी मरना कैसे होता है। हमारा पूरा पुरुषार्थ क्या है, है ना, हमें जीते जी मरने की कला सीखनी है, है ना। दुनिया में भी बोलते हैं, है ना, जिसने मरना सीख लिया, how to die, वो जीना सीख जाएगा। तो बाबा कह रहे हैं और कोई यह सिखला ही ना सके सिवाय बाप के। बाप का परिचय सब बच्चों को मिला है, वह ज्ञान सागर पतित पावन है। ज्ञान से ही तुम पतित से पावन बनते हो और पावन दुनिया भी बनानी है। इस पतित दुनिया का ड्रामा प्लान अनुसार विनाश होना है, है ना। ड्रामा में फिक्स है, उसका टाइम भी फिक्स है, अपने टाइम पे वो होना ही होना है। तो बाबा कह रहे सिर्फ जो बाप को पहचानते हैं और ब्राह्मण भी बनते हैं वही फिर पावन दुनिया में आकर राज्य करते हैं, है ना। बाबा कह रहे हैं जो सिर्फ बाबा को पहचानते हैं और संगम पर ब्राह्मण बनते हैं वही फिर कहाँ आएंगे, पावन दुनिया में, है ना। अगले सृष्टि चक्र में, है ना, आदि में कौन आत्माएं उतरेंगी, सृष्टि चक्र की शुरुआत में आने वाले कौन होंगे, है ना, ब्राह्मण बच्चे ही होंगे जो अभी बहुत नंबर वन पुरुषार्थ करेंगे। तो बाबा कह रहे पवित्र बनने के लिए ब्राह्मण भी जरूरी है, है ना, सिर्फ कोई पवित्रता को धारण कर रहा होगा। दुनिया में बहुत लोग हैं, है ना, जो ब्रह्मचर्य की धारणा तो करते हैं, है ना, पर ब्राह्मण नहीं बने हैं, मतलब संगम पर बाबा के बच्चे नहीं बने हैं, तो भी उनकी एंट्री, है ना, सत्युग और त्रेता में नहीं है, है ना। सिर्फ पवित्रता, सिर्फ ब्रह्मचर्य भी, है ना, सत्युग और त्रेता में नहीं ले जा सकती, है ना। ब्रह्मचर्य के साथ ब्रह्मचारी भी बनना है, मतलब ब्रह्मा बाबा का बच्चा बन के ब्रह्मा बाबा जैसा आचरण करना है संगम पर, है ना। तो ब्रह्मचारी और ब्रह्मचारी जब दोनों होंगे, है ना, तो ही हमारा स्वर्ग में जाने का पाठ बनता है, है ना। जब तक शिव बाबा को अपना पिता और ब्रह्मा बाबा को माँ स्वीकार नहीं करती कोई आत्मा, है ना, तो वो सत्युगी बादशाही, है ना, सत्युग का वर्षा, स्वर्ग का वर्षा ले नहीं सकती। तो स्वर्ग में जाने की क्वालिफिकेशन क्या है? संगम पर ब्राह्मण बनना। तो बाबा करे पवित्र बनने के लिए ब्राह्मण भी जरूर बनना है। यह संगम युग है ही पुरुषोत्तम, अर्थात उत्तम ते उत्तम पुरुष बनने का युग। कहेंगे उत्तम तो बहुत साधु संत महात्मा वजीर अमीर प्रेसिडेंट आदि बहुत हैं, है ना। दुनिया के हिसाब से उत्तम कौन है, है ना। दुनिया के साधु संत महात्मा वजीर अमीर, बाबा कहते प्रेसिडेंट, ये सब कौन है? उत्तम थे उत्तम, परंतु नहीं, है ना, भगवान की डिक्शनरी में नहीं है। बाबा क्या कह रहे, यह तो कलयुगी भ्रष्टाचारी है ना, दुनिया पुरानी दुनिया है, पतित दुनिया में पावन एक भी नहीं। बाबा की डिक्शनरी में श्रेष्ठ कौन है? जो पावन है। और बाबा कहते हैं, है ना, दुनिया में कोई कितना भी नामी ग्रामी है पर पावन तो नहीं है। जब पावन नहीं है, है ना, तो बाबा क्या कह रहे हैं, वो श्रेष्ठ भी नहीं है बाबा के लिए। तो बाबा कह रहे अभी तुम संगम योगी बनते हो, है ना, तुम बच्चे बाबा कह रहे संगम योगी बनते हो, है ना, पावन बनते हैं हम बाबा की शिक्षाओं पे चल के। वो लोग पतित पावनी पानी को समझते हैं, सिर्फ गंगा नहीं, जो भी नदियां हैं जहां भी पानी देखते हैं समझते हैं पानी पावन करने वाला है। यह बुद्धि में बैठा हुआ है। कोई कहाँ कोई कहाँ जाते हैं, मतलब पानी में स्नान करने जाते हैं, परंतु पानी से तो कोई पावन हो ना सके। अगर पानी में स्नान करने से पावन हो जाते फिर तो इस समय सारी सृष्टि पावन होती है ना, क्योंकि पानी तो बहुत है, नदियां बहुत हैं और हर कोई बहुत डुबकी लगाता है। तो बाबा कह रहे सारी सृष्टि कैसी होनी चाहिए? पावन। इतने सब पावन दुनिया में होने चाहिए, है ना, जो नहा के आते हैं। यह तो पुरानी रस्म चली आती है। बाबा कह रहे एक रस्म चल गई है, है ना, किसी ने कुछ बोल दिया और फिर फॉलो करना शुरू कर दिया। सागर में भी सारा किचड़ा आदि जाकर पड़ता है, फिर वह पावन कैसे बनाएंगे? पावन तो बनना है आत्मा को, इसके लिए तो परमपिता चाहिए, है ना। एक तरफ बोलते हैं आत्मा को भिगोया नहीं जा सकता, जलाया नहीं जा सकता, और दूसरी तरफ बोलते हैं पानी में नहाने से आत्मा पावन बन जाती है ना। दोनों विरोधाभासी चीजें हैं। तो बाबा कह रहे पावन कैसे बनाएंगे, है ना। समुंदर में भी देखो कितना किचड़ा पड़ता है, नदियां खुद गंदी हो चुकी हैं, जिन नदियों को, है ना, साफ करने के लिए सरकारी अभियान चलाए जाते हैं, है ना, गंगा बचाओ, जमुना बचाओ, नर्मदा बचाओ, है ना, तो वो हमें क्या बचाएंगी? तो पानी कभी हमें पावन नहीं बना सकता है, चाहे वो नदी का पानी हो चाहे सागर का पानी हो, फिर वो चाहे गंगा का पानी हो चाहे सरस्वती नदी का पानी हो, है ना। पानी से आत्मा पावन नहीं बनती। पर इन नदियों का महत्व क्यों है?
है ना। हमारे ऋषि मुनियों ने इतना महत्व क्यों दिया? क्योंकि ये नदियां एक टाइम पर जीवन जीने का आधार था, है ना। इनके बिना हमारा जीवन चल नहीं सकता था। पानी के लिए हम इन पे टोटल आश्रित थे। खेती के लिए जो पानी चाहिए वो भी नदियों से आता था, पीने के लिए जो पानी चाहिए वो भी नदियों से ही आता था, है ना। तो नदियों का हमारे जीवन में बहुत महत्व रहा है, है ना। पर नदियों को हम पतित पावन समझ लेना कि ये पतित पावनी है, ये रॉन्ग कंसेप्ट है। नदियों का तो हमें रिगार्ड करना है, है ना। पांचों तत्वों को हमें रिगार्ड जरूर देना है, क्योंकि इनके बिना हम सृष्टि पे अच्छे से खेल नहीं सकते, है ना। सूर्य का भी महत्व है, है ना, तो हवा का भी महत्व है, तो अग्नि का भी महत्व है, तो पानी का भी महत्व है, धरती का भी महत्व है, है ना, सबका महत्व है। पर इनको भगवान समझ के पूजने लग जाना, है ना, महत्व देना अलग बात है, पर हर किसी को, है ना, भगवान का दर्जा दे देना या पतित पावनी समझना या पतित पावन समझना, है ना, ये रॉन्ग है। तो बाबा इसके लिए कहते हैं कि नदियों में नहाने से पावन नहीं बन सकते, है ना। ऐसे डुबकी लगानी है तो खूब लगाएं, है ना, नहाने के हिसाब से, पर इस भाव से लगा रहे हैं कि हम पावन बन जाएंगे, हमारे पाप कट जाएंगे, है ना, वो तो फिर अंधश्रद्धा हो जाएगी। तो बाबा कह रहे हैं पावन तो सिर्फ, है ना, परम पिता ही बना सकते हैं। तो इसके लिए तो परम पिता चाहिए जो आत्माओं को पावन बनाए। तो तुमको समझाना है, पावन होते हुए सतयुग में, पतित होते हैं कलयुग में। पावन कब होंगे? सतयुग में। सारी आत्माएं पावन है और कलयुग में सारे पतित हैं। अभी तुम संगम पर हो, पतित से पावन होने के लिए पुरुषार्थ कर रहे हो, है ना। अभी हम पावन बने नहीं हैं और पतित भी पूरे नहीं रहे हैं, है ना। पतित से पावन के बीच में हमारा ट्रांसफॉर्मेशन पीरियड चल रहा है, ये हम ट्रांसफॉर्म हो रहे हैं, है ना। तो बाबा क्या कह रहे हैं, तुम जानते हो हम शूद्र वर्ण के थे, अब ब्राह्मण वर्ण के बने हैं। शिव बाबा प्रजापिता ब्रह्मा द्वारा बनाते हैं। हम हैं सच्चे सच्चे मुख वंशावली ब्राह्मण, वह है कुख वंशावली, है ना, जो जाति के ब्राह्मण हैं। तो बाबा कह रहे उनको, उनको क्या कहेंगे? कुख वंशावली, है ना, जो द्वापर से जिनकी पीढ़ियां चलती आई, वंशानुगत जो है। और संगम वाले जो ब्रह्मा कुमार और ब्रह्मा कुमारियां कहलाते हैं, वो क्या हैं? मुख वंशावली ब्राह्मण। तो बाबा कह रहे प्रजा पिता तो प्रजा सारी हो गई, प्रजा का पिता है ब्रह्मा, वो तो ग्रेट ग्रेट ग्रैंडफादर हो गया। कौन? ब्रह्मा बाबा। जरूर वह था, फिर कहाँ गया? पुनर्जन्म तो लेते हैं ना, यह तो बच्चों को बताया है, ब्रह्मा भी पुनर्जन्म लेते हैं। पुनर्जन्म कौन नहीं लेते? सिर्फ शिव बाबा, है ना, बाकी तो सभी को लेना है। तो बाबा कह रहे ब्रह्मा और सरस्वती माँ और बाप, वही फिर महाराजा महारानी लक्ष्मी नारायण बनते हैं, जिसको विष्णु कहा जाता है, है ना। लक्ष्मी नारायण के कंबाइंड स्वरूप को क्या बोला जाता है? विष्णु। वही फिर चौरासी जन्मों के बाद आकर ब्रह्मा सरस्वती बनते हैं। यह राज तो समझाया है, है ना। तो हमारे सम्मुख अभी कौन बैठे हैं, है ना, शिव बाबा तो हैं ही, पर वो आदि पिता और आदि माता भी हैं, है ना। माँ जगदम्बा सरस्वती भी हैं तो ब्रह्मा बाबा भी हैं। यह राज तो समझाया है, कहते भी हैं जगत अम्बा तो सारे जगत की माँ हो गई।
लौकिक माँ तो हर एक की अपने अपने घर में बैठी है, परंतु जगत अम्बा को कोई जानते ही नहीं। ऐसे ही अंधश्रद्धा से कह देते हैं, जानते कोई भी नहीं। बाबा कह रहे जानते कोई को भी नहीं है, जिसकी पूजा करते हैं उनके ऑक्यूपेशन को भी नहीं जानते। अभी तुम बच्चे जानते हो रचयिता है ऊंचते ऊंच, यह उल्टा झाड़ है, इनका बीज रूप ऊपर में है, है ना। ये कल्प वृक्ष कैसा है? उल्टा झाड़ है ना। बाबा कहाँ बैठे हैं? ऊपर परम धाम में, तो बीज कहाँ हो गया? ऊपर। बाप को ऊपर से नीचे आना पड़े तुमको पावन बनाने के लिए। तुम बच्चे जानते हो बाबा आया हुआ है हमको इस सृष्टि के आदि मध्य अंत का ज्ञान देकर फिर उस नई सृष्टि का चक्रवर्ती राजा रानी बनाते हैं। इस चक्र के राज को दुनिया में तुम्हारे सिवाय और कोई नहीं जानते। दुनिया में कितने बड़े से बड़े वैज्ञानिक हैं, पर उनको भी ये पता नहीं है कि सृष्टि चक्र है ना पाँच हजार साल का है, है ना। वो तो क्या क्या निकालते रहते, लाखों साल, करोड़ों साल, अरबों साल, है ना। सृष्टि की उम्र और सृष्टि चक्र की उम्र में बहुत बड़ा अंतर है। तो वो सृष्टि की उम्र को सृष्टि चक्र के साथ जोड़ के देखते हैं। बाप कहते फिर पाँच हजार वर्ष बाद आकर तुमको सुनाऊंगा। यह ड्रामा बना बनाया है, ड्रामा के क्रिएटर, डायरेक्टर, मुख्य एक्टर्स और ड्रामा के आदि मध्य अंत को ना जाने तो कोई बेअकल ही कहेंगे ना, तो उनको क्या बोलेंगे? बेअकल, है ना। जो ड्रामा में पार्ट भी बजा रहा है पर ड्रामा के क्रिएटर, डायरेक्टर और मुख्य एक्टर्स और ड्रामा के आदि मध्य अंत अर्थात ड्रामा की पूरी कहानी को कोई जानता ही नहीं और एक्टिंग कर रहा हो, है ना। स्क्रिप्ट पता ना हो और एक्टिंग कर रहा हो, सोचो उसको क्या कहेंगे? बाबा कहते हैं बेअकल। बाप कहते हैं पाँच हजार वर्ष पहले भी हमने तुमको समझाया था, तुमको अपना परिचय दिया था, जैसे अब दे रहे हैं, तुमको पवित्र भी बनाया था, जैसे अब बना रहा हूं, है ना। बाबा याद दिला रहे हैं पिछले कल्प की स्मृतियां, है ना, कि पहले भी आके मैंने पावन बनाया है, है ना, अब फिर से बना रहा हूं। अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो, वही सर्वशक्तिमान पतित पावन है ना। गायन भी है, अंतकाल जो फलाना सिमरे, है ना, जिसकी स्मृति में हम शरीर छोड़ेंगे, है ना, वैसे ही हमारा अगला जन्म होता है। वल वल अर्थात घड़ी घड़ी ऐसी योनि में जाए। अब इस समय तुम जन्म तो लेते हो परंतु सूकर कुकर कुत्ते बिल्ली नहीं बनते। क्या कह रहे हैं बाबा, है ना, तुम जन्म तो लेते हो पर कभी हम इन योनियों में नहीं जाते। मनुष्य आत्मा मनुष्य शरीर में रह के ही अपने कर्मों का भोग भोगती है, है ना। जैसा जन्म होगा वैसे ही उसको मनुष्य तन में भोगना पड़ेगा। किसी हम दूसरी योनियों में नहीं जाते, है ना, कुत्ता बिल्ली हम नहीं बनते। अभी बेहद का बाप आया हुआ है। बाप कहते हैं तुम सभी आत्माओं का मैं बाप हूं। बाबा क्या कह रहे हैं, है ना, तुम सभी आत्माओं का बाप हूं मैं, है ना। कोई दुनिया में ऐसे कह नहीं सकता भगवान के अलावा। ऐसी वाणी सिर्फ कौन चला सकता है, है ना, सिर्फ भगवान चला सकते हो, क्योंकि उनके अंदर ही ये अथॉरिटी है।
यह सब काम चिता पर बैठ काले हो गए हैं, इन्हों को फिर ज्ञान चिता पर चढ़ाना है। पूरी दुनिया कैसी हो गई? विकारी, है ना। विकारों के अलावा कोई संकल्प ही पैदा नहीं होता, हर संकल्प है ना विकारों से घिरा हुआ है। तो बाबा कहते काम चिता पर बैठ कैसे हो गए? काले हो गए, काली हो गई आत्मा, है ना। देवता जो बनने वाली आत्मा भी इस समय कैसी है? काली पतित। बाबा फिर उसी को क्या बनाते हैं? ज्ञान चिता पर चढ़ा के गोरा। तुम अब ज्ञान चिता पर चढ़े हो, ज्ञान चिता पर चढ़कर विकारों में जा ना सके। प्रतिज्ञा करते हैं हम पवित्र रहेंगे। बाबा कोई वह राखी नहीं बंधवाते हैं, है ना। कलाई में कोई ऐसे धागा बंधवाने का बाबा कह रहे नहीं कोई बात है, है ना। यह तो भक्ति मार्ग का रिवाज चला आता है। वास्तव में यह है इस समय की बात, है ना, जो बाबा प्रतिज्ञा करवाते हैं। तुम समझते हो पवित्र बनने बगैर पावन दुनिया का मालिक कैसे बनेंगे, है ना। बिना पवित्रता के तो है ना स्वर्ग मिल नहीं सकता। फिर भी पक्का कराने के लिए बच्चों से प्रतिज्ञा कराई जाती है। कोई ब्लड से लिख कर देते हैं, कोई कैसे लिखते हैं। बाबा आप आए हो, हम आपसे वर्षा जरूर लेंगे, है ना। बच्चे बाबा से क्या बोलते हैं, है ना, हम आपसे वर्षा जरूर लेंगे। निराकार साकार में आते हैं ना, जैसे बाप परम धाम से उतरते हैं वैसे तुम आत्माएं भी उतरती हो, है ना। संगम पे जैसे बाबा भी आए हैं, हमारा भी कोई ना कोई टाइम है, है ना। हम सत्युग की आदि में ऐसे ही आए। तो बाबा कह रहे ऊपर से नीचे आती हो पाठ बजाने। यह तुम समझते हो यह सुख और दुख का खेल है, आधा कल्प सुख और आधा कल्प दुख है। बाप समझाते तीन चौथाई से भी तुम जास्ती सुख भोगते हो, है ना। ड्रामा में वैसे क्या नोंदा हुआ है, आधा कल्प सुख और आधा कल्प दुख। पर हमारा द्वापर से भी जब पाठ चलता है, है ना, जब रावण राज्य शुरू होता है तब भी हमें दुख नहीं मिलता। बाबा कह रहे हैं, है ना, तुम जास्ती सुख भोगते हो। पूरे ड्रामा में तीन चौथाई हिस्सा हमारा सुख का पार्ट है। बाबा के बच्चे, है ना, अंतिम के कुछ जन्म ही केवल दुख की गहरी अनुभूति करते हैं, है ना। द्वापर में भल हम विकारी हो गए, है ना, रावण के राज्य में आ गए, पतित बन गए, पर धन संपदा से, स्थूल साधनों से भक्ति का भी सुख हमें मिलता रहा, है ना। भक्ति में भी भगवान हमें कहीं ना कहीं साथ देते रहे, है ना। जब हमारा काम चलना बिल्कुल बंद हो गया, है ना, कहीं भी हमारा गुजारा करने का अब नहीं रहा, है ना, भक्ति भी हमें ताकत नहीं दे पा रही थी, साधन भी ताकत नहीं दे पा रहे थे, तो भगवान ने आके हमारा हाथ पकड़ लिया, है ना। तो कितना सुंदर और ऊंच पार्ट है हमारा पूरे कल्प में। तो बाकर आधा कल्प के बाद भी तुम धनवान थे, कितने बड़े मंदिर आदि बनवाते हैं, है ना। अभी भी देखो संगम के अंत पे, है ना, अब संगम खत्म होने वाला है अभी तक, है ना। इसका मतलब कलयुग के अंत तक बाबा के बच्चों की स्थिति कैसी रही, ये हमारा सबसे, है ना, सबसे खराब जन्म माना जाएगा कलयुग के अंत का जन्म। पर उसमें जब बाबा आ गए हैं ना, तो अपनी हम स्थिति देखो, नॉन बी के टाइम पे भी अगर हम अपनी स्थिति देखें पूरी दुनिया के हिसाब से, है ना, तो कहीं ना कहीं जीवन में वैल्यूज अभी भी बची हुई थी, क्योंकि संगम पे बाबा ने, पिछले संगम पर, है ना, बाबा ने हमें बहुत कुछ सिखाया था, तो अब तक कुछ ना कुछ चलता रहा, है ना। इसलिए कई बार बाबा क्या बोलते हैं मुरलियों में, है ना, चंद्रमा की जैसे लकीर बचती है ना, ऐसे बचा हुआ तो बिल्कुल ख़त्म नहीं होता है, है ना, थोड़ा सा बच जाता है और बाबा आके फिर से हमें हर तरीके से भरपूर कर देते हैं। तो बाबा कह रहे हैं आधा कल्प के बाद भी तुम धनवान थे, कितने बड़े आदि, मंदिर आदि बनवाते हैं, है ना, कितने बड़े बड़े मंदिर बनवाए।
दुख तो पीछे होता है जब बिल्कुल तमो प्रधान भक्ति बन जाती है, है ना। भक्ति भी जब टोटल तमो प्रधान हो जाती है, बाबा कहते हैं तब, है ना, दुख की अनुभूति ज्यादा होती है। बाप ने समझाया है तुम पहले पहले अव्यभिचारी भक्त थे, सिर्फ एक की भक्ति करते थे। जो बाप तुमको देवता बनाते हैं, सुखधाम ले जाते हैं, उनकी ही तुम पूजा करते थे। फिर बाद में व्यभिचारी भक्ति शुरू होती है, है ना। शुरू में हमने भक्ति कैसी की, सिर्फ बाबा को याद किया। बाबा कह रहे पहले एक की पूजा, फिर देवताओं की पूजा करते थे। अभी तो पांच भूतों के बने हुए शरीरों की पूजा करते हैं, चैतन्य की भी तो जड़ की भी पूजा करते हैं, है ना। कई सारे गुरु ऐसे हैं, है ना, जो शरीर में है आत्मा है, उनको पता है कि हम पतित हैं, विकारी हैं, पर गुरु बन के अपने को पुजवाते हैं, है ना। तो बाबा कह रहे अब शरीरों की भी पूजा हो रही है, जड़ की भी मूर्तियों के रूप में, और चैतन्य की भी सामने बैठे हुए हैं जो अपने आप को, है ना, ईश्वर का रूप बना के पुजवाते हैं। तो बाबा कह रहे हैं ये भक्ति की गिरावट। पांच तत्वों के बने हुए शरीर को देवताओं से भी ऊंच समझते हैं। देवताओं को तो सिर्फ ब्राह्मण हाथ लगाते हैं, तुम्हारे तो ढेर के ढेर गुरु लोग हैं। यह बाप बैठ बताते हैं, यह दादा भी कहते हैं हमने भी सब कुछ किया, है ना। कितने गुरु बनाए होंगे आप सोचो, हर जन्म में हमने, है ना, भक्ति के दौरान किसी ना किसी को अपना गुरु बनाया होगा, है ना। तो बाबा करे कितने ढेर गुरु, बाबा के तो इसी जन्म में बारह बारह गुरु थे। भिन्न भिन्न हठ योग आदि, कान नाक मोड़ना आदि सब कुछ किया है ना। दुनिया में कितना हठ योग सिखाते हैं राजयोग के नाम पे, है ना, कितना हठ योग सिखाया जाता है। आप चले जाओ हरिद्वार चले जाओ, है ना, ऋषिकेश चले जाओ, ये गढ़ बने हुए हैं, है ना, हठ योग सिखाने के। पूरी दुनिया से लोग आते हैं, है ना। कई सारे वहाँ पे स्कूल खुले हुए हैं जो, है ना, राजयोग को ही, राजयोग के नाम पे हठ योग को बेचते हैं, बोलते हैं ये राजयोग है। और क्या सिखाते हैं यही, है ना, आसन सिखाते हैं, कपालभाति, अनुलोम विलोम, यही सब सिखाते हैं। नाक कान मोड़ना सिखाते, बाबा कह रहे हैं हठ योग क्या है, कान मोड़ना, नाक मोड़ना, ये सब कुछ बाबा ने किया है। बाबा कह रहे हैं आखिरी सब कुछ छोड़ देना पड़े, वह धंधा करें या यह धंधा करें, है ना, उसमें फंस गए तो फिर वो भी एक बहुत बड़ा, है ना, चक्रव्यूह है। हठयोग में फंस गई आत्मा तो हठयोगी ही बन जाती है। तो बहुत बैलेंस रखना पड़े, है ना। ठीक है, शरीर को फिट करने के लिए हम कोई आसन प्राणायाम कर सकते हैं, पर टोटल उसी पे फोकस हो जाए, उससे ही सिद्धियां करने की कोशिश करने लग जाए, है ना, तो वो संभव नहीं है। उससे ही हम सोचे हम संपन्न बन जाएंगे तो वो तो कोई बन ना सका आज तक, है ना। संपन्न तो सिर्फ राजयोग से ही बन सकते हैं। विकर्मों का विनाश सिर्फ राजयोग से ही होता है। पावन आत्मा सिर्फ राजयोग से बनती है, वो भी जो स्वयं भगवान सिखा रहे हैं, है ना। दुनिया के राजयोग नहीं, जो राजयोग के नाम पे बहुत सारे, है ना, कोर्सेज अवेलेबल हैं, वो नहीं, जो स्वयं शिव बाबा के ब्रह्मातन में बैठ के सुनाते हैं, वो शिक्षाएं ही राजयोग हैं। तो बाबा क्या कह रहे हैं, बाबा कहते हैं वह धंधा करें या यह धंधा करें, पिनकी अर्थात सुस्ती आती रहती है, तंग हो जाता था, है ना। बाबा करते होंगे, बाबा अपना अनुभव सुना रहे हैं साकार का। बाबा कह रहे मैं तंग हो जाता था, प्राणायाम आदि सीखने में बड़ी तकलीफ होती है, आधा कल्प भक्ति मार्ग में थे, अभी मालूम पड़ता है। बाप बिल्कुल एक्यूरेट बताते हैं। वह कहते हैं, भक्ति परंपरा से चली आई है। अब सतयुग में भक्ति कहाँ से आई? मनुष्य बिल्कुल समझते नहीं है, मूढ़ बुद्धि है। सतयुग में तो ऐसे नहीं कहेंगे। बाप कहते हैं, मैं हर पांच हजार वर्ष बाद आता हूं, शरीर भी उनका लेता हूं जो अपने जन्मों को नहीं जानते हैं। यही नंबर वन जो सुंदर था अब श्याम बन गया है, है ना। श्री कृष्ण की आत्मा नंबर वन सुंदर थी, बाबा कह रहे हैं, अब वो श्याम बन गई है। अभी पार्ट किसके रूप में प्ले कर रहे हैं? ब्रह्मा बाबा के रूप में। आत्मा भिन्न भिन्न शरीर धारण करती है। तो बाप कहते हैं जिसमें मैं प्रवेश करता हूं उसमें अभी बैठा हूं। ये मुरली बाबा ने कैसे चलाई है ना, उस तन में बैठ के क्या सिखलाने के लिए? जीते जी मरना, है ना। बाबा हमें क्या सिखा रहे हैं? जीते जी मरना। इस दुनिया से तो मरना है ना, अभी तुमको पवित्र होकर मरना है, है ना। शरीर तो हमने हर जन्म में छोड़े, जितने जन्म लिए उतनी बार देह का त्याग किया और नया शरीर लिया, पर बाबा कर अभी जो शरीर छोड़ना है, है ना, इस दुनिया में अब जन्म नहीं लेना है और पावन होके मरना है, है ना। कहाँ जाना है? घर जाना है। अब हमें मेरा पार्ट ही पावन बनाने का है। कौन बोल रहा है? शिव बाबा। तुम भारतवासी बुलाते ही हो हे पतित पावन, और कोई ऐसे नहीं कहते हे लिबरेटर, दुख की दुनिया से छुड़ाने के लिए आओ, है ना, क्योंकि उसकी अनुभूति नहीं है, पवित्रता की अनुभूति है ना। पतित और पावन का भाव किन आत्माओं के अंदर भरा हुआ है, है ना, जिन्होंने इसको जिया है बहुत लंबे समय तक। पावन भी ढाई हजार साल तक रही हैं, तो पतित पने का भी अनुभव ढाई हजार साल का है। ऐसी आत्माओं को अंदर से अनुभूति होती कि भगवान आके मुझे छुड़ाओ, है ना, मुझे अब पावन दुनिया चाहिए, पावन शरीर चाहिए। तो बाबा कहते हैं वही आत्माएं बुलाती हैं। तो कौन बुलाते हैं, है ना, भारतवासी देवघराने की आत्माएं, और कोई नहीं बुलाती, बाबा कहते हैं, है ना। अब मुक्ति धाम में ले जाने के लिए मेहनत करते हैं। तुम बच्चे फिर पुरुषार्थ करते हो सुखधाम के लिए, वह है प्रवृत्ति मार्ग वालों के लिए। तुम जानते हो हम प्रवृत्ति मार्ग वाले पवित्र थे, फिर अपवित्र बने, है ना। बाबा के बच्चे सतयुग में कैसे थे? प्रवृत्ति मार्ग में थे। देवी देवताएं प्रवृत्ति मार्ग वाले हैं पर पवित्र हैं। आप अपवित्र बन गए। प्रवृत्ति मार्ग वालों का काम निवृत्ति मार्ग वाले कर ना सकें, है ना। निवृत्ति मार्ग वाले कैसे सिखा सकते हैं प्रवृत्ति में पवित्र रहना? यज्ञ, तप, दान आदि सब प्रवृत्ति मार्ग वाले करते हैं। तुम अभी फील करते हो कि अभी हम सबको जानते हैं, शिव बाबा हम सबको घर बैठे पढ़ा रहे हैं, है ना। कैसे ट्यूशन मिल रहा है हमें, हमारी पढ़ाई कैसे हो गई, घर बैठे, है ना, कहीं जाने की जरूरत ही नहीं पड़ रही, है ना। बाबा ने आके हमें वहीं पकड़ लिया जहां पे थे। बेहद का बाप बेहद का सुख देने वाला है। उनसे तुम बहुत समय के बाद मिलते हो तो प्रेम के आंसू आ जाते हैं, है ना। बहुत समय के बाद, कितने समय के बिछड़े हुए, पांच हजार साल की जुदाई, है ना। पूरे चार युगों के बाद बाबा से हमारा मिलन होता है।
है ना, और जिनके लिए हम दो युगों से तो बेचैन हैं, तड़प रहे हैं, है ना, जिनके बिना हमें कहीं चैन ही नहीं आ रहा है। तो ऐसे बाबा से हम बहुत समय के बाद मिलते हैं तो प्रेम के आंसू आते हैं। बाबा कहने से ही रोमांच खड़े हो जाते हैं, है ना। अंदर से क्या आता है, है ना, मेरा वो रूहानी पिता मुझे मिल गया है, है ना, जिसके बिना मैं अब तक तड़प रहा था। तो बाबा क्या कह रहे, ओहो बाबा आया है हम बच्चों की सर्विस में। बाबा हमको इस पढ़ाई से गुलगुल बनाकर ले जाते हैं, इस गंदी छीछी दुनिया से हमको ले जाएंगे अपने साथ। भक्ति मार्ग में तुम्हारी आत्मा कहती थी, क्या कह रहे हैं बाबा, क्या कहते थे भक्ति मार्ग में, आप आएंगे तो हम वारी जाएंगे, है ना। बाबा से हम बोलते थे, हम बच्चे, है ना, बाबा से अभी जो पढ़ रहे हैं उन सब ने बोला है, बाबा आप आएंगे तो हम वारी जाएंगे, हम आपके ही बनेंगे, दूसरा कोई नहीं। बाबा कह रहे नंबर वार तो है ही, सबका अपना अपना पार्ट है, है ना। बाबा कह रहे बोला तो सबने है, है ना, पर अभी निभाने में नंबरवार है, सबका अपना पार्ट है। कोई तो बाप को बहुत प्यार करते हैं जो स्वर्ग का वर्षा देते हैं। सतयुग में रोने का नाम नहीं होता, है ना। बाबा याद दिला रहे हैं कि सतयुग में तुम बच्चे कभी रोते नहीं थे, यहां तो कितना रोते हैं। जब स्वर्ग में गया तो फिर रोना क्यों चाहिए, और ही बाजा बजाना चाहिए। वहां तो बाजा बजाते हैं, बाबा कह रहे खुशी से शरीर छोड़ देते हैं, है ना। सतयुग में तो बाबा कह रहे बहुत धूमधाम से विदाई दी जाती है शरीर छोड़ने पे, पर यहाँ पे, है ना, कहते तो हैं स्वर्गवासी हुआ, पर है ना कौन सा बैंड बजाते हैं, है ना, हाय तौबा का। तो बाबा कह रहे हैं यह रस्म भी शुरू यहाँ से होती है, है ना। शरीर छोड़ने पे जो है ना, बाबा कहते बाजे के साथ विदाई देते हैं, है ना। रस्म कहाँ पे, अभी संगम पे, है ना। संगम पर ब्राह्मण में, ब्राह्मण परिवार में, ब्राह्मण कुल में कैसे विदाई देते हैं हम, है ना। बहुत अच्छे से सामने वाली आत्मा को शुभ भावनाओं के साथ, शुभकामनाओं के साथ विदा करते हैं, है ना। मधुबन में देखो कभी जब भी कोई शरीर छोड़ता है ब्राह्मण परिवार में, है ना, तो कभी भी ऐसे नहीं बोला जाता फलाना मर गया, है ना, फलाना स्वर्गवासी हो गया। क्या बोलते हैं, फलानी आत्मा ने, है ना, इस देह का त्याग कर, है ना, बाबा की गोद ले ली। तो कैसी फीलिंग आती है, है ना। हम सुन मरने का ही समाचार सुन रहे हैं, पर कैसा फील होता है, है ना, खुशी की फीलिंग होती कि आत्मा कहाँ चली गई, बाबा की गोद में। तो बाबा कह रहे हैं रस्म भी यहाँ से शुरू होती है, है ना, मौत पे खुशी की। यहाँ तुम कहेंगे हमको अपने घर जाना है, वहां तो समझते हो पुनर्जन्म लेना है। तो बाप सब बातें समझा देते हैं। भ्रमरी का मिसाल भी तुम्हारा है, तुम ब्राह्मणियां हो, विष्ठा के कीड़ों को तुम भू भू करती हो। बाबा कह रहे भ्रमरी जैसे, है ना, कीड़े को जैसे पतंगा बना देती है, उड़ने वाला बना देती है। बाबा कह रहे ऐसे तुम ब्राह्मणियां, है ना, पतित आत्माओं को ज्ञान सुना सुना के, सुना सुना के क्या करती, पावन बना देती हो। तुमको तो बाप कहते हैं इस शरीर को भी छोड़ देना है, जीते जी मरना है। बाप कहते हैं अपने को आत्मा समझो, अब हमको वापस जाना है, अपने को आत्मा समझ बाप को याद करना है, देह को भूल जाओ। बाप तो बहुत मीठा है, कहते हैं मैं तुम बच्चों को विश्व का मालिक बनाने आया हूं। क्या कह रहे बाबा, है ना, अपनी देह को भूलना है और बाबा तो बहुत मीठा है। बाबा हमें क्या करते हैं, है ना, विश्व का मालिक बनाते हैं। अब शांति धाम और सुख धाम को याद करो, है ना, मतलब घर को याद करो और वर्षे को याद करो। अल्फ और बे, यह है दुख धाम। शांति धाम हम आत्माओं का घर है। हमने पाठ बजाया, अब हमें घर जाना है। वहां यह छीछी शरीर नहीं रहता है। कहाँ पे, है ना, ना तो परम धाम में ना सतयुग में। अभी तो यह बिल्कुल ही जर्जरीभूत शरीर हो गया है। परम धाम में तो शरीर ही नहीं होगा, और सतयुग में आएंगे तो शरीर कैसे होंगे, पावन। बाबा कहते अब हमको बाप सम्मुख बैठ सिखलाते हैं इशारे में, मैं भी आत्मा हूं तुम भी आत्मा हो। क्या कह रहे बाबा, है ना, मैं भी आत्मा हूं तुम भी आत्मा हो। मैं शरीर से अलग होकर तुमको भी वही सिखलाता हूं, तुम भी अपने को शरीर से अलग समझो, है ना। आत्मा आत्मा से बात कर रही है। एक बाबा ही हमें अशरीरीपन का एहसास करवा सकते हैं। अभी घर जाना है, वहां तो रहने का भी नहीं है, यह अभी जानते हो। अभी विनाश होना है। भारत में रक्त की नदियां बहेंगी। क्या कह रहे हैं बाबा, है ना, इस भारत में अभी रक्त की नदियां बहेंगी, फिर भारत में ही दूध की नदियां बहेंगी, है ना। पहले अभी संगम पे बाबा कह रहे हैं अभी क्या हमें देखना है अंत समय में, है ना, रक्त की नदियां बहती हुई दिखाई देंगी इस भारत भूमि पे। फिर बाद में सतयुग में इसी पे दूध की नदियां बहेंगी, अर्थात इसी धरती पे स्वर्ग होगा। यहाँ सब धर्म वाले इकट्ठे हैं, सब आपस में लड़ मरेंगे, यह पिछाड़ी का मौत है, है ना। सारे धर्म की आत्माएं, दुनिया में जितने भी धर्म हैं लगभग लगभग सबकी आत्माएं भारत भूमि में मौजूद हैं, है ना, क्योंकि ये है ना अब्बा का घर है, आत्माओं के पिता का घर है, इसलिए सारे धर्म की आत्माएं कहाँ पे आके, है ना, टिक जाती हैं, भारत में आके टिक जाती हैं, है ना। मुस्लिम धर्म देखो आप, क्रिश्चियन धर्म देखो, यहूदी देखो, ये भारत भूमि में पैदा होने वाले धर्म नहीं है, है ना। फिर भी भारत में है, है ना, अपना ठिकाना बनाया हुआ है, क्योंकि ये पूरी दुनिया के मालिक अर्थात आत्माओं के पिता का, है ना, जन्म स्थान है, शिव बाबा की अवतरण भूमि है, इसलिए सबको इस धरती से प्यार की भासना आती है। बाबा कहते पाकिस्तान में क्या क्या होता था, बड़ी कड़ी सीन थी, है ना। जब बंटवारा हुआ था भारत का तो कितना दंगा हुआ हिंदू और मुसलमानों का, है ना। पूरी की पूरी ट्रेन डेड बॉडी से भर के इधर आती थी, उधर से भर के उधर जाती थी, कोई देखे तो बेहोश हो जाए। अभी बाबा तुमको मजबूत बनाते हैं, शरीर का भान भी निकाल देते हैं, है ना। अंत समय में डर ना लगे ऐसी सीन देखने के लिए, तो हमें अशरीरी बनने का बहुत अभ्यास करना है, है ना। अंतिम सीन को वही देख सकता है जिसका अशरीरीपन का अभ्यास बहुत अच्छा हो, वही साक्षी भी बन सकता है। बाबा कह रहे बाबा ने देखा बच्चे याद में नहीं रहते हैं, बहुत कमजोर हैं, इसलिए सर्विस भी नहीं बढ़ती है, है ना। डर बहुत है, है ना। अशरीरी नहीं होंगे तो हर बात का डर लगेगा, है ना, चाहे वो शरीर छूटने का हो, अपनी शरीर छूटने का हो या अपनों के शरीर छूटने का हो, है ना, जिसके साथ हमारी बुद्धि फंसी होगी, है ना, तो हम क्या चाहेंगे, है ना, कि वो उसका शरीर कभी ना छूटे, और छूटना तो है, है ना, तो फिर वो घबराहट पैदा कर देता है। तो बाबा क्या कह रहे हैं, घड़ी घड़ी लिखते बाबा याद भूल जाती है, बुद्धि लगती नहीं। बाबा कहते हैं योग अक्षर छोड़ दो, विश्व की बादशाही देने वाले बाप को तुम भूल जाते हो। आगे भक्ति में बुद्धि कहीं और तरफ चली जाती थी तो अपने को चुटकी काटते थे। ये कौन बोल रहा है? ब्रह्मा बाबा अपना अनुभव सुना रहे हैं भक्ति का। बाबा कहते तुम अविनाशी आत्मा हो, सिर्फ तुम पावन और पतित बनते हो, बाकी आत्मा कोई छोटी बड़ी नहीं होती है। क्या कह रहे हैं बाबा, है ना, हम कैसे हैं? अविनाशी, सिर्फ पावन और पतित बनते हैं, है ना। हम पावन बन जाते हैं जब बाबा आके हमें ज्ञान देते हैं, फिर हम खेल खेल के कैसे बन जाते हैं? पतित बन जाते हैं। यही चक्कर चलता रहता है। बाबा कहते हैं कोई आत्मा छोटी बड़ी नहीं होती। अच्छा, मीठे मीठे सिकी लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को दिल व जान शिकवा प्रेम से नमस्ते नमस्ते नमस्ते। क्या धारण करेंगे आज? धारणा के लिए मुख्य सार पहला पॉइंट है, अपने आप से बातें करो। क्या बातें करनी है? ओह बाबा आया है हमारी सर्विस में, है ना, नशा चढ़ाना है कि कौन मिला है मुझे, है ना। हमारा बाबा कोई साधारण इंसान, कोई साधारण आत्मा नहीं है। कौन है? स्वयं परमात्मा, है ना, आलमाइटी अथॉरिटी है जो हमारा बाप बन के हमारे सम्मुख आया हुआ हमारी सेवा में, है ना। कि नशा चढ़ाना बाबा कह रहे हैं अपने आप से बातें करो, ओहो बाबा आया हुआ है हमारी सर्विस में, वह हमें घर बैठे पढ़ा रहे हैं। बेहद का बाबा बेहद का सुख देने वाला है, उनसे हम अभी मिले हैं। ऐसे प्यार से बाबा कहो और खुशी में प्रेम के आंसू आ जाए, रोमांच खड़े हो जाए, है ना। कितना प्यार होना चाहिए जिगरी हमारा बाबा के साथ, है ना, कि बाबा बोले और आत्मा प्यार में ऐसी डूब जाए, है ना, कि आंखों से प्रेम के आंसू आ जाए। दूसरा पॉइंट है, अब वापस घर जाना है, इसलिए सबसे ममत्व निकाल जीते जी मरना है, इस देह को भी भूलना है, इससे अलग होने का अभ्यास करना है, है ना। ये बहुत अभ्यास चाहिए। अंतिम सीन देखने के लिए बाबा ने बोला, है ना, जीते जी मरने का, इस शरीर से अलग होने का वरदान है आज का। बीती हुई बातों व वृत्तियों को समाप्त करो, संपूर्ण सफलता प्राप्त करने वाली स्वच्छ आत्मा भव। बीती हुई बातों व वृत्तियों को समाप्त कर संपूर्ण पवित्रता प्राप्त करने वाली स्वच्छ आत्मा भव। विस्तार में बाबा ने समझाया, सेवा में स्वच्छ बुद्धि, स्वच्छ वृत्ति और स्वच्छ कर्म सफलता का सहज आधार है, है ना। हमारी बुद्धि, वृत्ति और कर्म कैसे हो? स्वच्छ हो, है ना, शुभ भावना से संपन्न हो और अंदर कोई भी, है ना, कोई भी इधर उधर का संकल्प ना हो, है ना, विकारों के वशीभूत, किसी लालच के वशीभूत, है ना। बाबा क्या कह रहे हैं, कोई भी सेवा का कार्य जब आरंभ करते हो तो पहले चेक करो बुद्धि में किसी आत्मा की बीती हुई बातों की स्मृति तो नहीं है, उसी वृत्ति दृष्टि से उनको देखना, उनसे बोलना, इससे संपूर्ण सफलता नहीं हो सकती। इसलिए बीती हुई बातों को व वृत्तियों को समाप्त कर स्वच्छ आत्मा बनो, तब ही संपूर्ण सफलता प्राप्त होगी, है ना। बाबा कह रहे सेवा शुरू करने से पहले चेक करना है, है ना, किसी आत्मा के प्रति कोई भावना लेके तो मैं नहीं सेवा कर रही हूँ, है ना। कोई अंदर से बाबा कह रहे हैं पुरानी कोई बात ऐसी है ना, कोई घटना ऐसी घटी हुई है, कुछ ऊपर नीचे हुआ है, है ना, और वो हमारे संकल्पों में अब तक है, हमारी वृत्ति में अब तक उसका प्रभाव है, और फिर बाबा कह रहे सेवा शुरू करोगे तो सेवा में सफलता नहीं मिलेगी। तो बीती हुई बातों और कोई भी वृत्तियों को बाबा कह रहे समाप्त कर, है ना। जब स्वच्छ बन जाएंगे, अंदर से भावना हमारी एकदम शुद्ध होंगी, है ना, निष्पक्ष होंगी, निश्चल होंगी, तो आगे तभी संपूर्ण सफलता प्राप्त होगी, है ना। तो सेवा में सफलता के लिए, है ना, स्वच्छता बहुत जरूरी है। स्लोगन है, जो स्वपरिवर्तन करता है विजय माला उसी के गले में पड़ती है। क्या कह रहे हैं बाबा? जो स्वपरिवर्तन करता है, है ना, विजय माला उसी के गले में पड़ती है। और जो स्वपरिवर्तनकारी होगा, है ना, विश्व परिवर्तन के निमित्त वो ऑटोमेटिक बन जाएगा। तो ये थी आज मीठे बाबा की मीठी मीठी मुरली। ओम शांति।